नमस्कर दोस्तो हमारे YouTube चैनल health fitness में आपका स्वागत है दोस्तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं फेनिकफ DX सिरप के बारे में इसके बारे में हम आपको पूरी जानकारी बाते करके देंगे तो दोस्तो आप हमारे साथ बने रहे और इस वीडियो को लाश्ट तक देखे और ध्यान से देखे तभी आपको फेनी कफ सीरफ के बारे में अच्छ से जानकारी मिल पाएगे कि ये सीरफ किसे में काम आता है इसको हम किस तरीके से यूज कर सकते हैं और किसमें यूज कर सकते हैं इसके बारे में हम आपको पूरी जनकारी बाते करके देंगे तो दोस्तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो आप जरूरत मंद लोगों के साथ इस वीडियो को सेर कर सकते हैं और लाइक भी कर सकते हैं तो दोस्तो ये फेनी कफ सीरफ डाक्टर मोरपेन कं इसको manufacturing करती है और मार्केट में हर जगे अवेलबल है आप किसी भी केमिस्ट के दुकान पे या medical store पे इसको आसानिस से ले सकते हैं और लेने से पहले आप इसका expiry date एक बार आप जरूर देख के लिए आईए जान लेते हैं ये फैनी कप डियक सीरप किसमे काम आता है और ये सीरप डेक्षटा में तो फैन और हाइडरो क्लोराइट और क्लोरो फैना माइन इसका salt मिलाया गया है और ये खासी के लिए बेहतेरीन दवा है ये सीरप को खासी में इस्तेमाल किया जाता है सुखी खासी हो बलगम वाली खासी हो तो भी आप इसका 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 कर सकते हैं इसको इस्तिमाल किस तरीके से करना है? इसके बारे में हम जान लेते हैं एलर्ट के लिए 5 ेमल दिन में 3-4 बार इसको यूस कर सकते हैं और 6-12 साल के बच्चों को धाई एमल दिन में 3 बार इसका इस्तिमाल कर सकते हैं सुबर दूपहर साम और इसका side effect क्या है? इसके बारे में हम जान लेते हैं इसका side effect कुछ है नहीं फिर भी इसकीन पे itching होना, red color का चकत्ते पढ़ना मतली आना, इस तरीके से इसका कुछ खा side effect है और यह सिरफ 100 ml का आता है इसका MRP है 90 रुपए और तो दोस्तो अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो आप जरूरत मंद लोगों के साथ इस वीडियो को सेयर कर सकते हैं और लाइक भी कर सकते हैं और अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो प्लीज जो नीचे red color का सब्सक्राइब लिखा हुआ है उस पे आप क्लिक करिए और क्लिक करने के बाद आप बेल आइकन को दबा दीजे इस से आपको हमारे नीच वीडियो की अपडेट या नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पास सकेंगे धन्हुआ दोस्तो